श्रीमद् बाल्की रामायण के तिरपनवें सर्ग में किष्किंधा कांड में लौटने की अवधि बीत जाने पर भी कार्य सिद्ध न होने के कारण सुग्रीव के कठोर दंड से डरने वाले अंगद आदि वानरों का उपवास करके प्राण त्याग देने का निश्चय। तदंतर उन श्रेष्ठ वानरों ने वरुण की निवास भूमि भयंकर महासागर को देखा, जिसका कहीं पार नहीं था और जो भयानक लहरों से व्याप्त होकर निरंतर गर्जना कर रहा था। मयासुर की अपनी माया द्वारा बनाए हुए पर्वत के दुर्गम गुफा में सीता की खोज करते हुए उन वानरों का वह एक मास बीत गया, जिसे राजा सुग्रीव ने लौटने का समय निश्चित किया था। विंध्यगिरी के पार्श्ववर्ती पर्वत पर जहाँ के वृक्ष फूलों से लदे थे, बैठकर वह सभी महात्मा वानर चिंता करने लगे। जब वसंत ऋतु में फलते हैं, उन आम आदि वृक्षों को डालियों की मंजरी एवं फूलों के अधिक भार से झुकी हुई तथा सैकड़ों लता बेलों से व्याप्त देख वे सभी सुग्रीव के भय से थर्रा उठे। वे शरद ऋतु में चले थे और शिशिर ऋतु आ गई थी, इसलिए उनका भय बढ़ गया था। वे एक दूसरे को ये बताकर कि अब वसंत का समय आना चाहता है, राजा के आदेश के अनुसार एक मास के भीतर जो काम कर लेना चाहिए था, वह ना कर सकने या उसे नष्ट कर देने के कारण भय के मारे पृथ्वी पर गिर पड़े। तब जिनके कंधे सिंह और बैल के समान मासल थे, भुजाएँ बड़ी बड़ी और मोटी थी तथा जो बड़े बुद्धिमान थे, वे युवराज अंगद उन श्रेष्ठ वानरों तथा अन्य वनवासी कपियों को यथावत सम्मान देते हुए मधुरवाणी से संबोधित करके बोले, वानरो, हम सब लोग वानर राज की आज्ञा से अश्विनी मास बीतते बीतते एक मास की निश्चित अवधि स्वीकार करके सीता की खोज के लिए निकले थे, किंतु हमारा वह एक मास उस गुफा में ही पूरा हो गया। क्या आप लोग इस बात को नहीं जानते? हम जब चले थे तब से लौटने के लिए जो मास निर्धारित हुआ था वह भी बीत गया। अतः अब आगे क्या करना चाहिए? आप लोगों को राजा का विश्वास प्राप्त है, आप नीति मार्ग में निपुण हैं और स्वामी के हित में तत्पर रहते हैं, इसलिए आप लोग यथा समय सब कार्यों में नियुक्त किए जाते हैं। कार्य सिद्ध करने में उन लोगों की समानता करने वाला कोई नहीं है। आप सभी अपने पुरुषार्थ के लिए सभी दिशाओं में विख्यात हैं। इससे वानर राज सुग्रीव की आज्ञा से मुझे आगे करके आप लोग जिस कार्य के लिए निकले थे उसमें आप और हम सफल नहीं हो सके। ऐसी दिशा में हम लोगों को अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ेगा, इसमें संशय नहीं है। भला वानर राज के आदेश का पालन ना करके कौन सुखी रह सकता है? स्वयं सुग्रीव ने जो समय निश्चित किया था उसके बीत जाने पर हम सब वानरों के लिए उपवास करके प्राण त्याग देना ही ठीक जान पड़ता है।
श्री सुग्रीव स्वभाव से ही कठोर हैं, फिर इस समय तो वे हमारे राजा के पद पर स्थित हैं। जब हम अपराध करके उनके पास जाएँगे, तब वे कभी हमें क्षमा नहीं करेंगे। उल्टे सीता का समाचार ना पाने पर हमारा वध ही कर डालेंगे। अतः हमें आज ही यहाँ स्त्री पुत्र धन संपत्ति और घर द्वार का मोह छोड़कर मरनांत उपवास आरंभ कर देना चाहिए। यहाँ से लौटने पर राजा सुग्रीव निश्चय ही हम सबका वध कर डालेंगे। अनुचित वध की अपेक्षा यही मर जाना हम लोगों के लिए श्रेष्ठ कर है। सुग्रीव ने युवराज पद पर मेरा अभिषेक नहीं किया है। अनायासी महान कर्म करने वाले महान महाराज श्री राम ही उस पद पर मेरा अभिषेक किया है। राजा सुग्रीव ने तो पहले से ही मेरे प्रति वैर बाँध रखा है। इसमें आज्ञा लंघन रूप मेरे अपराध को देखकर पूर्वोक्त निश्चय के अनुसार तीखे दंड द्वारा मुझे मरवा डालेंगे। जीवन काल में मेरा व्यसन राजा के हाथ से मेरा मरण देखने वाले इस हृदय से मुझे क्या काम है? यही समुद्र के पावन तट पर मैं मरनांत उपवास करूँगा। युवराज बाली कुमार अंगद की यह बात सुनकर वे सभी श्रेष्ठ वानर करना स्वर में बोले, सचमुच सुग्रीव का स्वभाव बड़ा कठोर है। उधर श्री रामचंद्र जी अपनी प्रिय पत्नी सीता के प्रति अनुरक्त हैं। सीता को खोजकर लौटने के लिए जो अवधि निश्चित की गई थी, वह समय व्यतीत हो जाने पर यदि हम कार्य किए बिना ही वहाँ उपस्थित होंगे तो उस अवस्था में हमें देखकर और विदेह कुमारी का दर्शन किए बिना हमें लौटा हुआ जानकर श्री रामचंद्र जी का प्रिय करने की इच्छा से सुग्रीव हमें मरवा डालेंगे। इसमें संशय नहीं है। अतः अपराधी पुरुषों का स्वामी के पास लौटकर जाना कदापि उचित नहीं है। हम सुग्रीव के प्रधान सहयोगी या सेवक होने के कारण इधर उनके भेजने से आए थे। यदि यहीं सीता का दर्शन करके अथवा उनका समाचार जानकर वे सुग्रीव के पास नहीं जाएँगे तो अवश्य हमें यमलोक में जाना पड़ेगा। भय से पीड़ित हुए उन वानरों का यह वचन सुनकर तार ने कहा, यहाँ बैठकर विषाद करने से कोई लाभ नहीं है। यदि आप लोगों को ठीक जचे तो हम सब लोग स्वयं प्रभा की उस गुफा में ही प्रवेश करके निवास करें। ये गुफा माया से निर्मित होने के कारण अत्यंत दुर्गम है। यहाँ फल, मूल, जल आदि या खाने पीने की दूसरी वस्तुएँ भी प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं। अतः उसमें हमें न तो देवराज इंद्र से, न रामचंद्र जी से और न वानरराज सुग्रीव से ही भय है। तार की कही हुई पूर्वोक्त बात जो अंगद के भी अनुकूल थी, सुनकर सभी वानरों को उस पर विश्वास हो गया।
वे सब के सब बोल उठे, बंधुओं, हमें वैसा कार्य आज भी अविलंब करना चाहिए जिससे हम मारे नहीं जाएँ। तारापति चंद्रमा के समान तेजस्वी तार के ऐसा कहने पर हनुमान जी ने यह माना कि अब अंगद ने वह राज्य जो अब तक सुग्रीव के अधिकार में था, हर लिया। इस तरह वानरों में फूट पड़ने से बहुत से वानर अंगद का साथ देंगे और बलवान अंगद सुग्रीव को राज्य से वंचित कर देंगे। ऐसी संभावना का हनुमान जी के मन में उदय हो गया। हनुमान जी ये अच्छी तरह जानते थे कि बाली कुमार अंगद आठ गुण वाली बुद्धि से, चार प्रकार के बल से और चौदह गुणों से संपन्न है। वे तेज बलों पराक्रम से सदा परिपूर्ण हो रहे हैं। शुक्ल पक्ष के आरंभ में चंद्रमा के समान राजकुमार अंगद की भी श्री दिनों दिन बढ़ रही है। ये बुद्धि में बृहस्पति के समान, प्रक्रम में अपने पति बाली के समान, जैसे देवराज इंद्र बृहस्पति के मुख से नीति की बातें सुनते हैं, इसी प्रकार ये अंगद तार की बात सुनते हैं। अपने स्वामी सुग्रीव का कार्य सिद्ध करने में ये थकावट या शिथिलता का अनुभव करते हैं, ऐसा विचार करके संपूर्ण शास्त्रों के ज्ञान में निपुण हनुमान जी ने अंगद को तार आदि वानरों की ओर से फोड़ने का प्रयत्न आरंभ किया। वे साम, दाम, भेद, दंड इन चार उपायों में से तीसरे का वर्णन करते हुए अपने युक्ति युक्त वाक्य वैभव के द्वारा उन सभी वानरों को फोड़ने लगे। जब वे सब वानर फूट गए, तब उन्होंने दंड रूप चौथे उपाय से युक्त नाना प्रकार के भयदायक वचनों द्वारा अंगद को डराना आरंभ किया। तारानंदन, तुम युद्ध में अपने पिता के समान ही अत्यंत बलशाली हो, यह निश्चित रूप से सबको विदित है। जैसे तुम्हारे पिता वानरों का राज्य संभालते थे, उसी प्रकार तुम भी इसे दृढ़तापूर्वक धारण करने में समर्थ हो। किंतु वानर शिरोमणि, ये कपि लोग सदा ही चंचल चित्त होते हैं। अपने स्त्री पुत्रों से अलग रहकर तुम्हारी आज्ञा का पालन करना इनके लिए सह नहीं होगा। ये तुम्हारे सामने मैं कहता हूँ, ये कोई भी वानर सुग्रीव से विरोध करके तुम्हारे प्रति अनुरक्त नहीं हो सकते। जैसे ये जामा, नील और महाकपि सुहोत्र हैं, उसी प्रकार मैं भी हूँ। मैं तथा ये सब लोग साम, दाम आदि उपायों द्वारा सुग्रीव से अलग नहीं किए जा सकते। तुम दंड के द्वारा भी हम सबको वानर राज से दूर कर सको, ये भी संभव नहीं है। अतः सुग्रीव तुम्हारी अपेक्षा प्रबल हैं। दुर्बल के साथ विरोध करके बलवान पुरुष चुपचाप बैठा रहे, ये तो संभव है, परंतु किसी बलवान से वैर बांधकर कोई दुर्बल पुरुष कहीं भी सुख से नहीं रह सकता।
अतः अपनी रक्षा चाहने वाले दुर्बल पुरुष को बलवान के साथ विग्रह नहीं करना चाहिए, ये नित्यज्ञ पुरुषों का कथन है। तुम जो ऐसा मानने लगे कि ये गुफा हमें माता के समान अपनी गोद में छिपा लेगी, इसलिए हमारी रक्षा हो जाएगी, तथा इस बिल की अभेद्यता के विषय में जो तुमने तार के मुँह से कुछ सुना है, ये सब व्यर्थ है, क्योंकि इस गुफा को विदीर्ण कर देना लक्षण के बाणों के लिए बाएँ हाथ का खेल है। अत्यंत तुच्छ कार्य है। पूर्व काल में यहाँ वज्र का प्रहार करके इंद्र ने तो इस गुहा को बहुत थोड़ी हानि पहुंचाई थी, परंतु लक्षण अपने पहने बाणों द्वारा इसे पत्ते के दोने की भांति विदीर्ण कर डालेंगे। लक्षण के पास ऐसे बहुत से नाराज़ हैं जिनका हल्का सा स्पर्श भी वज्र और अशनि के समान चोट पहुँचाने वाला है। वे नाराज़ परतों को भी विदीर्ण कर सकते हैं। शत्रु को संताप देने वाले वीर, ज्यों ही तुम इस गुफा में रहना आरंभ करोगे, त्यों ही ये सब वानर तुम्हें त्याग देंगे, क्योंकि इन्होंने ऐसा करने का निश्चय कर लिया है। मैं अपने बाल बच्चों को याद करके सदा उद्विग्न रहेंगे। जब यहाँ उन्हें भूख का कष्ट सहना पड़ेगा और दुखद शैया पर सोने या दुर्वस्था में रहने के कारण इनके मन में खेद होगा, तब ये तुम्हें पीछे छोड़कर चल देंगे। ऐसी दिशा में तुम हितेशी बंधुओं और सुहृदों के सहयोग से वंचित होकर उड़ते हुए तिनके से भी तुच्छ हो जाओगे और सदा अधिक डरते रहोगे अथवा हिलते हुए तिनके से अत्यंत भयभीत होते रहोगे। लक्ष्मण के बाण घोर, महान वेगशाली और दुर्जय हैं। श्री राम के कार्य से विमुख होने पर तुम्हें कदापि मारे बिना नहीं रहेंगी। हमारे साथ चलकर जब तुम विनीत पुरुष की भांति उनकी सेवा में उपस्थित होगे, तब सुग्रीव क्रमशः अपने बाद तुम्ही को राज्य पर बिठाएँगे। तुम्हारे चाचा सुग्रीव धर्म के मार्ग पर चलने वाले राजा हैं। वे सदा तुम्हारी प्रसन्नता चाहने वाले दृढ़ व्रत, पवित्र और सत्य प्रतिज्ञ हैं। अतः कदापि तुम्हारा नाश नहीं कर सकते। अंगद, उनके मन में सदा तुम्हारे माता का प्रिय करने की इच्छा रहती है। उनकी प्रसन्नता के लिए ही वे जीवन धारण करते हैं। सुग्रीव के तुम्हारे सिवा कोई दूसरा पुत्र भी नहीं है, इसलिए तुम्हें उनके पास चलना चाहिए।
पचपनवें सर्ग में हनुमान जी का वचन विनय युक्त धर्म अनुकूल और स्वामी के प्रति सम्मान से युक्त था। उसे सुनकर अंगद ने कहा, कपि श्रेष्ठ, राजा सुग्रीव में स्थिरता, शीर और मन की पवित्रता, क्रूरता का अभाव, सरलता, प्रक्रम और धैर्य है। ये मान्यता ठीक नहीं जान पड़ती। जिसने अपने बड़े भाई के जीते जी उनकी प्यारी महारानी को जो धर्मता उनकी माता के समान थी, कुत्सित भावना से ग्रहण कर लिया था। मैं धर्म को जानता है, ये कैसे कहा जा सकता है? जिस दुरात्मा ने युद्ध के लिए जाते हुए भाई के द्वारा बिल की रक्षा के कार्य में नियुक्त होने पर भी पत्थर से उनका मुँह बंद कर दिया, वह कैसे धर्मज्ञ माना जा सकता है? जिन्होंने सत्य को साक्षी देखकर उनका हाथ पकड़ा और पहले ही उनका कार्य सिद्ध कर दिया, उन महायशस्वी भगवान श्री राम को ही जब उसने भुला दिया, तब दूसरे किसके उपकार को वह याद रख सकता है? जिसने अधर्म के भय से डर कर नहीं, लक्ष्मण के ही भय से भीत होकर हम लोगों को सीता की खोज के लिए भेजा है, उसमें धर्म की संभावना कैसे हो सकती है? उस पापी कृतघन स्मरण शक्ति से हीन और चंचल चित सुग्रीव का कोई श्रेष्ठ पुरुष विशेषता जो उनके कुल में उत्पन्न हुआ हो, कभी भी किसी तरह विश्वास कर सकता है? अपना पुत्र गुणवान हो या गुणहीन, उसी को राज्य पर बिठाना चाहिए, ऐसी धारणा रखने वाला सुग्रीव मुझ शत्रु कुल में उत्पन्न हुए बालक को कैसे जीवित रहने देगा? सुग्रीव से अलग रहने का जो मेरा दृढ़ विचार था, वे आज प्रकट हो गया। साथ ही उनकी आज्ञा का पालन न करने के कारण मैं अपराधी भी हूँ। इतना ही नहीं, मेरी शक्ति क्षीण हो गई है। मैं नाथ के समान दुर्बल हूँ। ऐसी दिशा में किष्किंधा में जाकर कैसे जीवित रह सकूँगा? सुग्रीव शठ क्रूर और निर्दयी है। वे राज्य के लिए मुझे गुप्त रूप से दंड देगा तथा सदा के लिए मुझे बंधन में डाल देगा। इस प्रकार बंधन जनित कष्ट भोगने की अपेक्षा उपवास करके प्राण दे देना ही मेरे लिए श्रेष्ठ है। अतः सब वानर मुझे यहीं रहने की आज्ञा दे और अपने अपने घर को चले जाएँ। मैं आप लोगों से प्रतिज्ञा पूर्वक कहता हूँ कि मैं किष्किंधापुरी को नहीं जाऊँगा, यहीं मरणांत उपवास करूँगा। मेरा मर जाना भी अच्छा है। आप लोग राजा सुग्रीव को प्रणाम करके उनसे मेरा कुशल समाचार कहिएगा। अपने बल के कारण शोभा पाने वाले दोनों रघुवंशी बंधुओं से भी मेरा सादर प्रणाम निवेदन करते हुए कुशल समाचार कह दीजिएगा। मेरे छोटे पिता वानर सुग्रीव और माता रूमा से भी मेरा आरोग्य पूर्वक कुशल समाचार बताइएगा।
मेरी माता तारा को भी धैर्य बंधाइएगा। वह बेचारी स्वभाव से ही दयालु और पुत्र पर प्रेम रखने वाली है। यहाँ मेरे नष्ट होने का समाचार सुनकर वह निश्चय ही अपने प्राण त्याग देगी। इतना कहकर अंगद ने उन सभी बड़े बूढ़े बानरों को प्रणाम किया और धरती पर कुश बिछाकर उदास मुख से रोते रोते हुए मरनांत उपवास के लिए बैठ गए। उनके इस प्रकार बैठने पर सभी श्रेष्ठ वानर रोने लगे और दुखी होकर नेत्रों से गरम गरम आँसू बहाने लगे। सुग्रीव की निंदा और बाली की प्रशंसा करते हुए उन सबने अंगद को सब ओर से घेर कर आमरण उपवास करने का निश्चय किया। बाली कुमार के वचनों पर विचार करके उन वानर शिरोमणियों ने मरना ही उचित समझा और मृत्यु की इच्छा से आचमन करके समुद्र के उत्तर तट पर दक्षिण अग्र कुछ पिसाकर वे सब के सब पूर्व की ओर मुख करके बैठ गए। श्री राम के वनवास, राजा दशरथ की मृत्यु, जन स्थानवासी द्राक्षों के संहार, विधेय कुमारी सीता के भरन, जटायु के मरण, बाली के वध और श्री राम के क्रोध की चर्चा करते हुए उन वानरों पर एक दूसरा ही भय आ पहुँचा। महान पर्वत शिखरों के समान शीर वाले वहाँ बैठे हुए बहुसंख्यक वानर भय के मारे ज़ोर ज़ोर से शब्द करने लगे, जिससे उस पर्वत की कंदराओं का भीतरी भाग प्रतिध्वनित उठा और गर्जना करते हुए मेघों से युक्त आकाश के समान प्रतीत होने लगा। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के किष्किंधा कांड में पचपनवा सर्ग पूर्ण हुआ। पर्वत के जिस स्थान पर वे सब वानर आमरण उपवास के लिए बैठे थे, उस प्रदेश में चिरंजीवी पक्षी श्रीमान गृद्धराज संपाति आए। वे जटायु के भाई थे और अपने बल तथा पुरुषार्थ के लिए सर्वत्र प्रसिद्ध थे। महागिरी विंध्य की कंदरा से निकलकर संपाति ने जहाँ वो बैठे हुए वानरों को देखा, तब उनका हृदय हर्ष से खिल उठा और वे इस प्रकार बोले, जैसे लोक में पूर्व जन्म के कर्म के अनुसार मनुष्य को उसके किए फल स्वतः प्राप्त होते हैं, उसी प्रकार आज दीर्घ काल के पश्चात ये भोजन सदा मेरे लिए प्राप्त हो गया। अवश्य ये मेरे किसी कर्म का फल है। इन वानरों में से जो जो मरता जाएगा, उसको मैं क्रमशः भक्षण करता जाऊँगा। ये बात उस पक्षी ने उन सब वानरों को देखकर कही। भोजन पर लुभाए हुए उस पक्षी का यह वचन सुनकर अंगद को बड़ा दुख हुआ और वे हनुमान जी से बोले, देखिए, सीता के निमित्त से वानरों की विपत्ति में डालने के लिए साक्षात सूर्यपुत्र यम इस देश में आ पहुँचे। हम लोगों ने ना तो श्री रामचंद्र जी का कार्य किया और न राजा की आज्ञा का पालन ही किया। इसी बीच वानरों पर यह सहसा अज्ञात विपत्ति आ पड़ी। विदेह कुमारी सीता का प्रिय करने की इच्छा से गृद्धराज जटायु ने जो साहसपूर्ण कार्य किया है, वे सब आप लोगों ने सुना ही होगा। समस्त प्राणी वे पशु पक्षियों की योनि में ही क्यों ना उत्पन्न हुई हों? हमारी तरह प्राण देकर भी श्री रामचंद्र जी का प्रिय कार्य करते हैं। शिष्ट पुरुष स्नेह और करुणा के वशीभूत होकर एक दूसरे का उपकार करते हैं। अतः आप लोग भी श्री राम के उपकार के लिए स्वयं ही उनके शरीर का परित्याग करें। धर्मज्ञ जटायुओं ने श्री श्री राम का प्रिय किया है। हम लोग श्री रघुनाथ जी के लिए अपने जीवन का मोक्ष छोड़कर परिश्रम करते हुए इस दुर्गम वन में आए हैं, किंतु मिथिलेश कुमारी का दर्शन नहीं कर सके। हृदराज जटायु ही सुखी हैं, जो युद्ध में रावण के हाथ से मारे गए और परम गति को प्राप्त हो गए। वे सुग्रीव के भय से मुक्त हैं। राजा दशरथ की मृत्यु, जटायु का विनाश, विधेय कुमारी सीता का भरण, इन घटनाओं से इस समय वानरों का जीवन संशय में पड़ गया है। श्री राम और लक्ष्मण को सीता के साथ वन में निवास करना पड़ा। श्री रघुनाथ जी के बाण से बाली का वध हुआ और अब श्री राम के कोप से समस्त राक्षसों का संहार होगा। ये सारी बुराइयाँ के कई के दिए हुए वरदान से ही पैदा हुई हैं। वानर के द्वारा बारंबार कहे गए इन दुख में वचनों को सुनकर और उन सबको पृथ्वी पर पड़ा हुआ देखकर परम बुद्धिमान संपाति का हृदय अत्यंत शुद्ध हो उठा और वह दीन वाणी में बोलते, बोलने को उद्यत हुए। अंगद के मुख से निकले हुए उस वचन को सुनकर तीखी चोंच वाले उस गीत ने उस स्वर से इस प्रकार पूछा, ये कौन है जो मेरे प्राणों से भी बढ़कर प्रिय भाई जटायु के वध की बात कह रहा है? इसे सुनकर मेरा हृदय कंपित सा होने लगा है। जन स्थान में राक्षस का घृत के साथ किया किस प्रकार युद्ध हुआ था? अपने भाई का प्यारा नाम आज बहुत दिनों के बाद मेरे कान में पड़ा है। जटायु मुझसे छोटा, गुणज्ञ और पराक्रम के कारण अत्यंत प्रशंसा के योग्य था। दीर्घ काल के पश्चात आज इसका नाम सुनकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई है। मैं चाहता हूँ कि पर्वत के इस दुर्गम स्थान से आप लोग मुझे नीचे उतार दें। श्रेष्ठ वानरो, मुझे अपने भाई के विनाश का वृतांत सुनने की इच्छा है। मेरा भाई जटायु जो जन स्थान में रहता था, गुरुजन के प्रेमी श्री रामचंद्र जी जिनके ज्येष्ठ एवं प्रिय पुत्र हैं, वे महाराज दशरथ मेरे भाई के मित्र कैसे हुए? शत्रु दमन वीरो, मेरे पंख सूर्य की किरणों से जल गए हैं, इसलिए मैं उड़ नहीं सकता। किंतु इस पर्वत से नीचे उतरना चाहता हूँ। इस प्रकार वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के किष्किंधा कांड में छप्पनवा सर्ग भी पूर्ण हुआ। शोक के कारण संपाति का स्वर विकृत हो गया था। उसकी कही हुई बात सुनकर भी वानर युद्धपतियों ने उस पर विश्वास नहीं किया, क्योंकि वे उसके कर्म से शंकित थे।
आमरण उपवास के लिए बैठे हुए उन वानरों ने उस समय गीत को देखकर यह भयंकर बात सोची, ये हम सबको खा तो नहीं जाएगा। अच्छा हम तो सब प्रकार से मरणांत उपवास का, का व्रत लेकर बैठे ही थे। यदि ये पक्षी हमें खा लेगा तो हमारा काम ही बन जाएगा। हमें शीघ्र सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। फिर तो उन समस्त वानर युद्धपतियों ने यही निश्चय किया कि इस गीत को उस पर्वत शिखर से उतार कर अंगद ने कहा पक्षी राज पहले एक प्रतापी वानर राज हो गए हैं जिनका नाम था ऋक्ष रजा। राजा ऋक्ष रजा मेरे पिता में लगते थे। उनके दो धर्मात्मा पुत्र हुए सुग्रीव और बाली। दोनों ही बड़े बलवान हुए। उनमें से राजा बाली मेरे पिता थे। संसार में अपने पराक्रम के कारण उनकी बड़ी ख्याति थी। आज से कुछ वर्ष पहले इक्ष्वाकु वंश के मारथी वीर दशरथ कुमार श्रीमान रामचंद्र जी, जो पूरे जगत के राजा हैं, पिता की आज्ञा के पालन में तत्पर होकर धर्म मार्ग का आश्रय लेकर दंडकारण्य में आए थे। उनके साथ उनके छोटे भाई लक्ष्मण तथा उनकी धर्म पत्नी विधेय कुमारी सीता भी थी। जन स्थान में आने पर उनकी पत्नी सीता को रावण ने बलपूर्वक हर लिया। उसमें घृतराज जटायु ने जो उनके पिता के मित्र थे देखा, रावण आकाश मार्ग से विधेय कुमारी को लिए जा रहा है। देखते ही वे रावण पर टूट पड़े और उसके रथ को नष्ट भ्रष्ट करके उन्होंने मिथिलेश कुमारी को सुरक्षित रूप से भूमि पर खड़ा कर दिया। किंतु वे वृद्ध तो थे ही, युद्ध करते करते थक गए और अंतोदगतवा रण क्षेत्र में रावण के हाथ से मारे गए। इस प्रकार महाबली रावण के द्वारा जटायु का वध हुआ। स्वयं श्री रामचंद्र जी ने उनका दाह संस्कार किया और वे उत्तम गति साकेत धाम को प्राप्त हुए। तदंतर श्री रघुनाथ जी ने मेरे चाचा महात्मा सुग्रीव से मित्रता की और उनके कहने से उन्होंने मेरे पिता का वध कर दिया। मेरे पिता ने मंत्रियों से सुग्रीव को राज्य सुख से वंचित कर दिया और इसलिए ऋषि रामचंद्र जी ने मेरे पिता बाली को मारकर सुग्रीव का अभिषेक कराया। उन्होंने ही सुग्रीव को बाली के राज्य पर स्थापित किया। अब सुग्रीव वानरों के स्वामी हैं, मुख्य मुख्य वानरों के भी राजा हैं। उन्होंने हमें सीता की खोज के लिए भेजा है। इस तरह श्री राम से प्रेरित होकर हम लोग इधर उधर विधेय कुमारी सीता को खोजते फिरते हैं, किंतु अब तक उनका पता नहीं लगा। जैसे रात में सूर्य की प्रभा का दर्शन नहीं होता, उसी प्रकार हमें इस वन में जानकी का दर्शन नहीं हुआ। हम लोग अपने मन को एकाग्र करके दंडकारण्य में भली भांति खोज करते हुए ज्ञानवश पृथ्वी के एक खुले हुए विवर में घुस गए। वह विवर मयासुर की माया से निर्मित हुआ है। उसमें खोजते खोजते हमारा एक मास बीत गया, जिसे राजा सुग्रीव ने हमारे लौटने की अवधि निश्चित की थी।
हम सब लोग कपिराज सुग्रीव के आज्ञाकारी हैं, किंतु उनके द्वारा नियत की हुई अवधि को लांग गए हैं। अतः उन्हीं के भय से हम यहाँ आमरण उपवास कर रहे हैं। ककुत्स्थ कुलभूषण श्री राम लक्ष्मण और सुग्रीव तीनों हम पर कुपित होंगे। उस दशा में वहाँ लौट जाने के बाद भी हम सबके प्राण नहीं बच सकते। इस प्रकार वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के किष्किंधा कांड में सत्तानवा सर्ग पूर्ण हुआ।